स्वागत है आपका टेक्नो व्लोगी में मैं हूरिशब पारिक और मैं लेगे चलूँगा आपको गैजट्स और टेक्नोलोजी के दुनिया में तो चलिए चलते हैं उपो अप проект करने जा रहा एक और नया फून ऊपो बहुत ही चीरिफाड कर देने वाली सीरीज है उपो का एक और जो रेनो सीरीज का उपो रेनो 2 था उसका स्पेसिफाइड वीडियो बनाय था एक दिवन डिटेल में वो स्मार्टफोन कैमरा के मामलें में बहुत ही अच्छा था हालाकि उसकी प्राइस भी उतनी ही अच्छे लेकिन कैमरा के ममले में वो सच में बहुत अल्टरा जूम करने पर भी उसकी क्वालिटी रिमेंग थी फोटो की तो अगर आप वो वीडियो देखना चाहें तो आप वो भी देख सकते हैं वापिस आते हैं हमारे में सब्जेक्ट के उपर जो कि है ओपू रेनो एस तो इस स्म सबसे पहले बात करेंगे हम इसकी डिस्प्ले के बारे में तो इसमें जो डिस्प्ले आएगी वो होगी 6.5 इंच की फुल एचडी प्लस एमोले डिस्प्ले जिस पे आपको वाटर ड्रॉट नॉच मिलेगा मतलब इसमें इसे साब से जैसे ओपो रेनो टू में दो कैमरे थ आपको सिंगल ही कैमरा मिलेगा क्योंकि वाटर ड्रॉट नॉच से आ रहा है और इसके अंदर होगा हमारा प्यारा दुलारा हैंसम सा क्वालकॉम स्नैप्रागन 855 प्लस सिस्टम ओन चिप प्रोसेसर जो की क्वालकॉम का तक का लेटिस्ट प्रोसेसर है और बहुत जादा प्रोसेसर जितने भी फ्लेक्शिफ डिवाइसे जैसे रियल्म एक्स्टू प्रो है वन प्लस का है सब कंपनी के फ्लेक्शिफ डिवाइसे में लगबग कॉलकॉम स्नैपड्रेगन 855 प्लस या 855 ही यूज किया जा रहा है क्योंकि कॉलकॉम की तरफ से ये लेटिस और प्र प्रोसेसर है इसी लिए ओपो रैनो टेस में भी इस प्रोसेसर का यूज किया जाएगा इस फोन की जो में आई लाइट है वह इसकी चार्जिंग स्पीड जिहां ओपो रैनो टू बहुत फास्ट चार्ज होने वाला स्मार्टफोन है ये 65 वोट के जो फास्ट चार्ज को जाते हैं, खमाल है, और एक परसेंट पता हम कितने मिनेट में चार्ज होता होगा, आप गैस कीजीे, 10 सकिन्ड में, एक परसेंट 10 सकिन्ड में चार्ज हो जाता है, अभी इस वीड़ियो में आप देख सकते होगे, कितना best charge हो रहा है, तो ये स्मार्ट फून की, खुबी होने वाली है में और जो बैटरी होगी वो 4000 mAh की होगी टाइप C पोर्ट मिलेगा आपको इस स्मार्ट फोन के अंदर अब हम आते हैं हमारे फेवरेट टॉपिक के उपर जो की है कैमेरा इसके बैक में आपको क्वाड कैमरा सेट अप मिलेगा जी हैं बलकुल इसके बैक में आपको क्वाड कैमरा सेट अप मिलेगा जिस में recovery lens होगा वह ओगा 48 MP प्रामरी जो कि सही कौरेटी क्वाइट देगा क्योंकि OPPO के recently इस सीरीज में जितने भी फोन लोंच हुए है वो अच्छी camera performance के लिए जाने जाते हैं लेकिन Oppo Reno 10X Zoom की तरह इसके अंदर हमें 10X Zoom वाला feature नहीं मिलेगा क्योंकि ये Oppo Reno 10X का successor नहीं है ये Oppo Reno Ace में ही एक और category का smartphone है इसलिए ये बात ध्यान में रखें कि इसमें 10X Zoom का support आपको नहीं मिलेगा Oppo Reno 2 के अंदर आपको dual serious speaker मिलेगा जो कि आपकी sound quality को awesome level पर लेके जाएगा Realme X2 Pro में भी dual serious speaker है जो की अच्छी निशानी है technology के grow करने की वहीं इसकी जो screen refresh rate है वो की 90Hz per second refresh rate जो होती है अब 90Hz या 120Hz refresh rate जो smartphone में आती है वो क्यों आती है ये थोड़ा सा मैं आपको बताता हूँ माल लीजिए आप game खेलते हो PUBG खेलते हो या Call of Duty खेलते हो या ऐसा कोई भी game खेलते हो जिसमें हार्डगोर ग्राफिक्स की जरूरत पड़ती है या आपकी जो video frames है वो बहुत ज्यादा है जो कि आपकी phone को lag कर सकती है या जो मजा है आपकी screen को use करने का उसको खराब कर सकती है तो screen refresh rate जितनी ज्यादा होगी उतना ही अच्छा experience हमें अपने screen को use करते वक्त मिलेगा उसकी जो ग्राफिक्स है विजूल्स है वो उतने ही improve मिलेंगे जितनी ज्यादा screen refresh rate होगी तो इस बात को ध्यान में जरूर रखें कि OPPO Reno2 के अंदर एक अच्छी display experience आपको मिलेगा क् इसके अंदर 90Hz की refresh rate वाले screen है इसकी confirm price तो अभी मुझे नहीं पता क्योंकि किसी को नहीं पता है क्योंकि अपने reveal ही नहीं की 10 October को शायद वो इसके जो एकड़म detailed configuration है वो और इसकी price को reveal कर दें तब मैं हाजिर हो जाहूँ आपके लिए वीडियो लेके नहीं वीडियो लेके इसके उसमें detailed और price लेकिन मुझे अपने सुत्रों से पता चला है कि इसकी कीमत लगबत 30,000 रुपे के आसपास होगी तो 30,000 रुपे में आपको क्या क्या मिलेगा 90Hz की refresh rate वाली screen और 4000 mh की battery जो की 65 watt के fast charge के साथ support कर दे जो कि आपके phone को 75% सिर्फ 25 मिनिट में चार्ज कर दे जो की awesome चीज है Qualcomm Snapdragon 855 system on chip processor जो की latest और powerful processor यह ध्यान में रखिए तो all over मिलागे जो इसके specifications और ठीक आगी है 30,000 रुपे में सही है आपको latest processor मिल रहे है तो जैसा यह phone market में आता है तो इसका review करेंगे कि क्या यह अपने कीमत को justify करता है तो इस वीडियो में बस इतना ही thank you so much यह वीडियो देखने के लिए bye bye